Hello everyone, welcome to Logical Education. I am Raksha Raghuvanshi और यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे isro का EOS 03 mission जो आज 12 अगस्त 2021 को लॉन्च करना था। ये लॉन्च किया गया और लॉन्च के कुछ टाइम बाद ही ये फेल हो गया। तो ये क्यों फेल हो गया, क्या रीजंस थे इसके पीछे, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरी वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, प्लस इंस्टा पर आप मुझसे क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियोस के अपडेट आपके पास आ जाए। चलिए बात करते हैं इस न्यूज़ की। isro को काफ़ी बड़ा लॉस हुआ है। इसका एक इंपॉर्टेंट Earth Observation Satellite था, वो लॉन्च के टाइम पर फेल हो गया। किस तरह से फेल हुआ? जब इसको लॉन्च किया जा रहा था तो जो GSLV जो रॉकेट था वो माल फंक्शन, मतलब बेसिकली उसने वर्क करना बंद कर दिया और वो फेल हो गया। इसको जब लिफ्ट ऑफ किया, जब ये टेक ऑफ हुआ उसके पाँच मिनट बाद, ठीक है, ही फर्स्ट और सेकंड स्टेज तो अच्छे से कंप्लीट हो गई थी, थर्ड स्टेज में ये फेल हो गया। लॉन्च जो था वो क्या करना था, वो क्या लॉन्च कर रहा था, ये प्लेस करता EOS 03 को। EOS क्या है? Earth Observation Satellite है, जिसको जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में हम प्लेस कर रहे थे, ठीक है। इससे EOS Earth Observation Satellite, इसका थर्ड नंबर का था, फर्स्ट ऑलरेडी हो चुका, ठीक है। तो ये थर्ड नंबर का था EOS 03, जिसको जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में हम प्लेस करते। इसके बारे में भी जानेंगे, इसका वर्क क्या था, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पे फेल हो चुका है, हमारे लिए काफ़ी दुख की बात है। इसका काम क्या था, क्या फ़ायदा होता, वो भी हम डिस्कस करेंगे। इसका जो फर्स्ट और सेकंड स्टेज का जो परफॉर्मेंस था वो तो नॉर्मल था, वो ठीक से हो गया। फर्स्ट और सेकंड स्टेज क्या होती है, फर्स्ट सेकंड स्टेज वो भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। बट जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज इग्निशन था वो नहीं हो पाया, टेक्निकल अनॉमली मतलब टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से वो नहीं हो पाया। थर्ड स्टेज का मतलब बेसिकली जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज थी वो ठीक से नहीं हो पाई, ठीक है। ये जो मिशन था जिस तरह से सोचा था उस तरह से नहीं हो पाया और फेल हो गया, ऐसा बोला isro ने अपने स्टेटमेंट में, और उसके बाद उन्होंने और कोई फर्दर डिटेल्स नहीं दी, ठीक है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ये यहाँ पे फर्स्ट स्टेज इसका अच्छे से कंप्लीट हो गया और बाद में ये फेल हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये गया था, ठीक है। अब बात आती है कि किस तरह से ये क्या है ये क्रायोजेनिक अपर स्टेज। तो ये cryogenic upper stage has an indigenously developed cryogenic engine होता है, ठीक है। ये हमारा इंडिजीनियसली डेवलप्ड क्रायोजेनिक इंजन है, ठीक है।
अब ये क्या होता है, इसमें फ्यूल भरा होता है, जो इसमें फ्यूल क्या होती है बेसिकली, तो लिक्विड हाइड्रोजन और ऑक्सीजन भरी होती है फ्यूल के रूप में, ठीक है। लिक्विड हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो बहुत ही कम टेम्परेचर पर होती हैं, माइनस वन नाइन्टी समथिंग टेम्परेचर होता है इसका, तो वेरी लो टेम्परेचर, जीरो से भी बहुत कम टेम्परेचर होता है, तो इसको भी मेंटेन करना होता है। अब यहाँ पे दिक्कत क्या है कि इतना कम टेम्परेचर पर भरी हुई होती है, प्लस यहाँ से हम फ्यूल को बर्न भी कर रहे हैं, तो एक तरफ बहुत कम टेम्परेचर है और एक तरफ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, हम उतनी ही क्वांटिटी में उसको निकाल रहे हैं और उसको फिर बर्न कर रहे हैं, ठीक है, जिससे कि फ्लाइट मिले, ठीक है। तो बेसिकली ये थ्रस्ट ज़्यादा देता है, तो ये है। तो क्रायोजेनिक जो इंजन है वो हमारे इंडिजीनियसली डेवलप्ड है, लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन इसमें भरी होती है बहुत कम टेम्परेचर पर, ठीक है। अब cryogenic stage is suppose to be much more efficient, क्यों किया जाता है ये, जो मच मोर एफिशिएंट होता है और प्रोवाइड करता है ग्रेटर थ्रस्ट, ठीक है, बहुत ज़्यादा थ्रस्ट प्रोवाइड करता है, तो हम जो हैवी जो रॉकेट होते हैं उनमें यूज़ किया जाता है, to propel heavier rockets like GSLV जो होता है उसके लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। That are design to carry bigger payloads, जो बिगर पेलोड हमें भेजने होते हैं स्पेस में, उनको कैरी करने के लिए GSLV हम यूज़ करते हैं, ठीक है। Okay, these are also much more complex, ये बहुत कॉम्प्लेक्स भी होते हैं देन कन्वेंशनल लिक्विड और सॉलिड प्रोपेलेंट। जो कन्वेंशनल लिक्विड और सॉलिड प्रोपेलेंट होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं। वो मैं बताती हूँ वो क्या होते हैं। बिकॉज क्यों होते हैं, क्योंकि ये एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर होता है इनमें, मैंने आपको बताया जीरो से भी बहुत कम, minus one ninety something temperature पर होता है ये, ठीक है। तो hundreds of degree Celsius below zero, इतना कम टेम्परेचर होता है और इसको मेंटेन करना होता है। ऊपर से आप बर्न भी कर रहे हैं जिससे थ्रस्ट भी हो, ठीक है, तो ज़्यादा थ्रस्ट भी आपको चाहिए, ज़्यादा पेलोड की आप चीज़ कर रहे हैं तो बेसिकली थ्रस्ट आप ज़्यादा ले जिससे कि आपका चला जाए, तो उसको मेंटेन करके रखना होता है। ऐसा नहीं कि एकदम से आपने पूरा बर्न कर दिया और एकदम से निकल गए, वो भी नहीं होता, ठीक है। तो बेसिकली इसको आपको मेंटेन करके रखना होता है, जो कि काफ़ी टफ होता है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है। ओके, जैसे आप यहाँ पे ये देख रहे हैं, ये आपका GSLV का मैंने इमेज लिया है, तो ये है, ये सॉलिड प्रोपेलेंट, ये सॉलिड है यहाँ पे, ठीक है। ये आपका लिक्विड के लिए, ये बीच वाला ये लिक्विड पोर्शन है, और ये आपका जो थर्ड स्टेज होता है, जो क्रायोजेनिक स्टेज है वो है, ठीक है। तो ये सॉलिड स्टेज, ये लिक्विड स्टेज और ये क्रायोजेनिक स्टेज। तो ये फर्स्ट और सेकंड स्टेज तो अच्छे से कंप्लीट हो गई थी, बट ये थर्ड स्टेज में फेल हो गया। यहाँ पर ये थर्ड स्टेज में फेल हो गया बेसिकली, यहाँ पे ये लॉन्च नहीं हो पाया, वर्क नहीं कर पाया, ठीक है। अब isro ने क्या किया, ISRO has had a few difficulties with the cryogenic stage earlier as well. मतलब इससे पहले भी ऐसी प्रॉब्लम्स हुई हैं, बहुत सारे लॉन्चेस किए हैं isro ने जो कम सक्सेसफुल हुए हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे भी हैं जिनमें प्रॉब्लम्स हुई हैं। तो अभी तक फोर्टीन्थ लॉन्च था ये GSLV रॉकेट से, और जिसमें फोर्थ नंबर का फेलियर था। तो ऐसा नहीं है कि फर्स्ट टाइम फेलियर हुआ है, इससे पहले भी फेलियर हुए हैं, ठीक है। ये जो रॉकेट था मार्क टू वर्जन था GSLV का, ठीक है। ये लास्ट टाइम सक्सेसफुली कब लॉन्च किया गया था, तो जी सेट सेवन ए इससे लॉन्च किया गया था, जो सक्सेसफुली लॉन्च किया गया था। जी सेट सेवन ए क्या है? ये एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जो G S L V mark two से हमने लॉन्च की थी। कब की थी? दिसंबर 2018 में की थी। ओके, और ये आप देख रहे हैं, ये है आपका जी सेट, जी सेट सेवन ए, ठीक है। तो इससे पहले भी काफ़ी बार किया गया है। फोर्टीन्थ लॉन्च था GSLV से और फोर्थ नंबर का फेलियर था, ठीक है। ओके, तो जो लास्ट फेलियर था of this rocket had happened way back in 2010। तो 2010 में लास्ट फेलियर हुआ था, उसके बाद अब फेलियर हुआ है और सक्सेसफुल जो लॉन्च था वो लास्ट हमने इसे किया था जी सेट सेवन ए का, ठीक है। ओके, अब इससे क्या लॉस हुआ है isro को? तो जो ये जो था वो काफ़ी बड़ा लॉस हुआ है, क्योंकि ऑलरेडी ये पेंडेमिक की वजह से डिले हो गया था, काफ़ी डिले हो गया, दो बार डिले हुआ ये, क्योंकि जो E O S zero three initially plan किया गया था मार्च में, ठीक है, मार्च में लॉन्च करना था लास्ट ईयर मार्च में, लेकिन फर्स्ट तो ये डिले हुआ इसके कुछ टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से, फिर दूसरी बार डिले हो गया पेंडेमिक की वजह से, और अब इसको फाइनली लॉन्च करने का सोचा था तो भी लॉन्च नहीं हो पाया, तो इसे काफ़ी बड़ा लॉस हुआ isro को, ठीक है। तो अब ये क्या है इसके बारे में जानते हैं, EOS03, तब आपको समझ आएगा कि क्या इसका फ़ायदा था, किस तरह का हम काम करने वाले थे और क्या लॉस हुआ है, ठीक है। तो एक ये जियो इमेजिंग सैटेलाइट है, जियो इमेजिंग सैटेलाइट इमेजेस लेगी बेसिकली, ठीक है। तो इसको डेवलप किसने किया है? तो isro ने किया है। इस क्वेश्चन का आंसर तो आप आराम से बता सकते हैं। ये कहाँ पे प्लेस होनी थी? तो ये जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में प्लेस होनी थी, ठीक है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में प्लेस होनी थी। इसका पर्पस क्या था? इसका पर्पस जो था ये रियल टाइम मॉनिटरिंग करेगी ऑफ नेचुरल डिजास्टर्स, ठीक है, लाइक फ्लड आता है, साइक्लोन आता है, तो कोई भी चीज़ फ्लड साइक्लोन वगैरह कंट्री में आते हैं तो उसकी इमेजेस हमें ले सकती है और रियल टाइम मॉनिटरिंग करती, ठीक है। तो नेचुरल डिजास्टर की रियल टाइम मॉनिटरिंग करती, लाइक साइक्लोन है, फ्लड है, ये सब जो कंट्री में आ रहे हैं, ठीक है। तो imaging the entire country at least four to five times every day, एक दिन में चार से पाँच बार इमेज पूरी की पूरी कंट्री की इमेज लेके दे देती है हमें, पूरे पूरे इंडिया की इमेज चार से पाँच बार एक दिन में, देख रहे हैं आप, तो कितना इंपॉर्टेंट था ये। तो रियल टाइम इमेजेस हमें मिलती जाती, ठीक है। कोई भी साइक्लोन आ रहा है, फ्लड आ रहा है कंट्री में, तो हमें उसका एग्जैक्ट पता चलता जाता है। चार से पाँच बार एक दिन में ये इमेज ले रही थी, तो बहुत फ़ायदा था इसका, ठीक है। Aid in monitoring the crops, crops को हम मॉनिटर कर सकते थे, ठीक है। अब आगे भी ये लॉन्च किया जाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन अभी तो फाइनली ये फेल हो गया है, तो काफ़ी बड़ा लॉस है। तो मॉनिटर कर पाते हम क्रॉप्स को, वाटर बॉडीज़ को, फॉरेस्ट कवर चेंजेस और जो वेजिटेशन कंडीशन है, इन सभी को हम मॉनिटर करते हैं इससे। तो ये इसका पर्पस था। इसको देखा हमने, ये फेल हो गया है। तो आपको कैसा लगा लेक्चर मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको कुछ भी अपने एग्जाम से इंपॉर्टेंट लगता है इसमें, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much, thanks for watching.